आज मैं परवल भरवा बनाने जारी हूं तो आप लोग वीडियो पुड़ा जरूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइप सब्सक्राइब से यह जरूर कीजिएगा तो यहाँ पे मैं परवल ले ली हूँ तो सबसे पहले मैं परवल ले लेना है और एक बार में मैं पानी ले ली हो तो पानी ले लेना है अब चाकू से हम परवल छील लेंगे चाकू से ही छिलना है उपर से हलका-लका हम छील लेंगे अलका-लका इसकी निकाल लेना है छील करके ले लेना है अब आगे पीछे का काट करके थोड़ा सा हटा देना है तो थोड़ा थोड़ा कट करके अटा देना है पानी में टालते जाएंगे हम तो ऐसे एक परवन छील लेना है और आगे पीछे का काट करके हमें पानी में टालतेना है तो आगे पीछे का काट देना है और चाप उसे ही छिल के हमें लेना है तो देखे सारी परवल में छिल लिए हो और आगे पीछे का काट करके पानी में डाल दीए अब पानी में अच्छे से दो-तिन पानी से साफ करके धू करके ले लेना है तो दो करके मैं साफ करके ले ली हूँ, अब एक चाकू से हम एक परवल बीच से कट कर लेंगे तो आर पार नहीं कट करना है, आधा ही कट करना है तो ऐसे हम इतना परवल काट लेंगे और चाकू की नोक से या चमज की डंटी से इसे हम खाली कर लेंगे बीच से हमें खाली कर लेना है तो देखी मैं बीच से खाली कर ली हूँ तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा अंदर से खाली कर लीना है फिर से हमें पड़वल लेंगे और बीच से इसे कट कर लेंगे आदा ही कट करना है आड़ पार नहीं कट करना है अब हाँ चम्मच की डंटी से या चाकु की नोकसे से खाली कर लेंगे इसे फेकना नहीं है खाली करके तो यह सही सारी बड़बल काट करके और बीच से खाली करके ले लेना है हमें तो सारी बड़बल में काट करके और बीच से खाली करके ले ली हो अब एक बॉल में सारी बड़बल में डाल देंगे अब बीच से साइट में रख देना है अब यह जो बीच से मैं निकाली हो तो इसे जो टाइट बीच हो उसे हटा देना है जो soft वाली हो तो उसे काट लीना है थोड़ा-थोड़ा पतलाबारी कर देना है अब ग्यास पर गडाही ले ली हूँ इसमें हम एक चमच तेल डाल देंगे तेल गरम हो चुकी है तो एक चमच हम जीरा डाल देंगे जीरा पक चुकी है तो इसमें हम एक प्याज काट करके डाल देंगे प्याज हम थोड़ी से पका लेंगे, soft कर लेंगे देखिए प्याज soft हो चुकी है तो एक चमच मैंच में लैसन अद्रक की पेश्ट डाल दीओ एक मिनाटी से चलाती भी पून लेना है लैसन अद्रक प्याज को यह देखिए एक मिनाट में पका ली हूँ अब जो पड़वल के अंदर से खाली करके रखी थी वो सारा इसमें डाल देना है एक मिनाटी से भी पका लेना है इसके साथ तो देखिए एक मिनाट में पका ली हो तो सौप्ट हो गई है तो इसलिए हाड़ वाल बीज नहीं लेना है अब एक टमाटर काट करके डाल दी हो तो एक टमाटर डाल देना है एक बार हम मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम मसाला डाल देंगे तो स्वाध अंसार नमक डालना है आधी छोटी चमच में नमक डाल दी हो आधी चमच हल्दी पॉडर आधी चमच मीर्च पॉडर आधी चमच हम दनिया पॉडर डाल देंगे और आधी चमच गर्म मसाला डाल दीना है अब इसे अच्छे से mix कर देंगे और दीमियाद पे इसे चलाते हुए मैं पका लेना है तो देखिए दीमियाद पे मैं पका ली हूँ मसाला तेल छोड़ दिया है और अच्छे से प्याज टमाटर सौप्ट हो चुकी है अब इसमें हुबला हुआ आलू डाल देंगे दीमियाद पे हम इसे चलाते हुए पका लेंगे तो देखिए दीमियाद पे चलाते हुए मैं अच्छे से mix कर ली हूँ आलू पका ली हूँ मसाले के साथ आलू भी पक चुकी है अब हम ग्यास बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेना है तो यहाँ पे देखिए ठंडी हो गई है जब मसाला ठंडी हो जाए उसकी बाद इसे परवल की बीच में भाड़ लेना है तो बहुत ही टेस्टी परवल भरवाबन के तयार होती है अलू वाली तो एक बार आप लोग जरूर बनाईएगा तो जितनी ही मसाला इसमें भाड़ सके उत्रा इसमें भाड़ देना है अंदर तक तदे के मैं अच्छे से भाड़ दे हूँ जैसे ये के करके भाड़ लेना है परवल की बीच में अलू मसाला भाड़ देना है तो देखिए अच्छे से भाड़ दी हूँ तो ऐसे ही सारी परवल भाड़ के त्यार कर लेना है तो सारी परवल में भाड़ करके त्यार कर लेना है तो ऐसे पहले त्यार कर लेना है अब ग्यास पे एक कडाई ले ली हो, इसमें हम एक चमच तेल डाल देंगे, जाता नहीं डालना है, एक चमच डाल देंगे अब इसमें सारी परवल डाल देना है आप लोग चाहें तो जादा तेल भी डाल करके उसमें फ्राय कर सकते हैं सारी पड़वल इसमें रख देना है रादी छोटी चमचा नमक इसके उपर से छिरक देंगे डाल देंगे अब इसे धकण से धक देना है अब आज पर इससे पकाना है cheese 2 मिनट के ऐत हम ढकंळा अटा करके इसे पलड़ देंगे दूसरी तुरा फलड़ देना है तो ऐसे ही हम ढखकन से ढख करके हर दो दो मिनाट पड़ी से अलटते पलटते रहेंगे तो एक बार सारी परवल में पलटती हो अब इसे ढखकन से ढख देना है तो हर दो मिनाट पड़ी से चिक करना है तो देखिए में बीच बीच में चलाते हुए पका लिए हो तो यह अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है कलर भी चेंज हो गई है परवल की तो यह अच्छे से पक जाएगी अब हम निकाल देंगे तो हमारी यह परवल भरवा बन के तयार हो गई तो बहुत ही आसान तरीका है एक बार आपनों जरूर बनाएगा और बहुत टेस्टी बहुत सॉफ्ट बन के तयार होती है तो देखी कितने अच्छी यह बन के तयार है इस वीडियो का आप लोग जाता से ज्यादा सेर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा